Hello everyone welcome welcome back to another video और आज की इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ Rising of the Shield Hero का एपिसोड नंबर 22 तो वीडियो के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि जो फीलो थी, वो अपने कार्ट को लेके एकदम एक जगह पे आ रही थी और वो जगह और कोई नहीं, बल्कि वही चर्च में जा रही थी। और जैसे ही वो लोग उस चर्च के पास पहुँचते हैं रफ्तालिया नाफुम को दिखाता है कि वो जो चर्च था, वो अभी थ्री हीरोज़ की जगह फोर हीरो का चर्च बन चुका था। और ये देखने के बाद जो नाफुमी भी था, वो भी थोड़ा खुश होता है और कहा कि चलो अच्छा ही है, क्योंकि अभी हमें क्लास अपग्रेड करने से कोई नहीं रोकेगा। और फिर वो तीनों चर्च के अंदर घुस जाते हैं और जैसे ही वो लोग अंदर घुसते वहाँ पे वही वाला सिपाही खड़ा होता है जो कि नाफुमी का बहुत बड़ा फ़ैन था और वो फिर उन दोनों को लेके क्लास अपग्रेडेशन के लिए लेके चला जाता है। और तभी जो रफ्तालिया और फिलो थी, वो दोनों उस ड्रैगन our glass में अपना हाथ रखते हैं और जैसे वो लोग हाथ रखते हैं नाफुमी के सामने अब उसके जो स्क्रीन में एक विजिबल ये आता है कि क्लास अपग्रेडेशन का इन प्रोसेस है और क्या तुम ये जो दोनों टारगेट है उनको अपने हिसाब से चूज़ करने दोगे, वो लोग क्या चूज़ करना चाहते हैं। और उसके बाद ये सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि जो नाफलूमी, रफ्तालिया और फिलो वो तीनों फिर से क्वीन के एकदम दरबार में होते हैं और वो लोग काफ़ी ज़्यादा सैड होते हैं। और तभी जो क्वीन होती है वो वो पूछती है कि क्या कोई प्रॉब्लम था? और तभी नाफलूमी उसको एक्सप्लेन करता है कि हाँ हमने क्लास अपग्रेड तो किया, लेकिन वो फिर एकदम बैक फ्लैश में सीन बताता है कि जैसे ही वो लोग क्लास अपग्रेड किया, वो दोनों आके कहती है कि वो दोनों अपने विश, अपना स्किल या फिर अपना पावर चूज़ नहीं कर पाए। और ये सुनने के बाद जो वहाँ पे क्वीन थी वो भी कहता है कि हाँ कुछ कुछ ऐसे रीजंस होते हैं जहाँ पे ये अपग्रेड क्लास अपग्रेडेशन प्रोसेस को अफेक्ट करता है। और तभी नाफिल्म कहता है कि शायद ये फिटोरिया ने इसको जो पावर दिया है, जो हेयर दिया है, उसके वजह से ये हुआ होगा। और तभी ये सुन के जो क्वीन थी वो कहती है कि क्या फिटोरिया, वही फ्लोरियल क्वीन, क्या तुम लोगों ने उन्हें देखा है? और तभी जो मेल्टी भी थी वो मेल्टी भी एकदम बताने लगती है। और तभी जो क्वीन थी वो एकदम मेल्टी का हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि मुझे और बताओ इसके बारे में। और फिर जो मेल्टी थी वो सब कुछ बताता है कि कैसे वो जो फ्लोरियल क्वीन थी वो बहुत बड़ी थी, उसका फेदर्स काफ़ी अच्छे थे, इवन उसने उसके सर पे बैठ के राइड भी लिया था। और ये सब सुन के जो क्वीन थी वो काफ़ी ज़्यादा खुश और एक्साइटेड थी। <laughs> लेकिन तभी जो नाफुमी था वो कहता है कि अच्छा तो ये सब हुआ तो अभी मेन काम के बात पर आए तो हम आपने हमें क्यों बुलाया है? और उसके बाद जो क्वीन थी वो कहती है कि मैंने एक पार्टी अरेंज किया है, मतलब पार्टी तो बस एक एक्सक्यूज़ है, लेकिन मुझे तुम चारों हीरोज़ से कुछ बातें करना है। और उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि नाफुमी रफ्तालिया और फीलो से सॉरी कहता है क्योंकि जो अपग्रेडेशन वो लोग चाहते थे वो लोग वो अपग्रेडेशन नहीं कर पाए। लेकिन तभी रफ्तालिया कहते है कि नहीं इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। लेकिन तभी नाफुमी कह रहा है कि नहीं ऐसा बात नहीं है, जब मैं यहाँ से चले जाऊँगा तब तुम्हें सब कुछ संभालना होगा, इसलिए ये बेहतर होता कि अगर तुम संभाल लेते। और ये सुनने के बाद जो रफ्तालिया थी वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। और तभी नाफुमी का कॉल आता है कि अभी उनको जाना है उस पार्टी के लिए। और फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें पार्टी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर रफ्तालिया, मेल्टी और फीलो एक साथ एक डाइनिंग टेबल में बैठे हुए थे और वो लोग आराम से खाना खा रहे थे। और तभी मेल्टी पूछते हैं कि मास्टर कहाँ पे है?
और रफ्ताले एक्सप्लेन करता है कि मास्टर और जितने भी बाकी के तीन हीरोज़ है वो सब क्वीन के साथ एक मीटिंग पे है। और तभी जो मेल्टी थी वो नोटिस करता है कि उसका जो बहन सोफिया थी वो उस कुकिंग हाउस के अंदर, उस किचन के अंदर घुस जाती है। और तभी सीन शिफ्ट होता है, हमें वहाँ मीटिंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे बाकी जो तीन हीरोज़ थे वो एकदम अपने ईगो के साथ बैठे हुए थे। और ये देख के जो नाफुमी था वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रहा था। और तभी सीन इस प्रेजेंट में आता है और दिखाया जाता है कि वही जो एक शैतान नाइट था जो कि हमारे वो हीरो के साथ रहता था, वो कहता है कि तुम घटिया डमी, तुम्हारे वजह से मेरा जो वाइन है वो भी गंदा टेस्ट कर रहा है। और वो एकदम नशे में भंड था और वो रफ्तालिया के पास आके उल्टा सीधा बात कह रहा था, कह रहा था कि तुम शील्ड हीरो के साथ तो हो लेकिन तुम्हें पता है कि तुम्हारा प्लेस कहाँ पर है। और वो अपना चेयर में एकदम बैंग करके हुए बोलता है कि शील्ड हीरो एकदम डिसग्रेस है और वो हमें नहीं चाहिए, जब तक कि वो हीरो है वो सब नहीं चाहिए, और तुम्हारा जो मास्टर है वो बहुत ज़्यादा कावर्ड है। और जैसे ही ये सब बोल रहा था जो रफ्तालिया का वो एकदम गुस्सा हो रही थी और वो फिर उठता है और कहता है कि अच्छा तो चलो हम देखते हैं कि कौन सा किसको हर्ट कर पाएगा। और फिर वो अपना तलवार निकाल लेता है और तभी हमें किचन का सीन दिखा जाता है जहाँ पे जो सोफिया थी वो सबको बोलता है कि बाहर जाओ क्योंकि वहाँ पे बहुत खतरनाक लड़ाई हो रहा है। और फिर सोफिया अपने हाथों में एक एक जार लेकर आया था, एक बॉटल लेकर आया था जहाँ पे कुछ जहर था और वो एक पानी में मिला रहा था। तभी पीछे से मेल्टी आ जाती है और कहती है कि वो पाए में तुम क्या कर रहे हो सिस्टर। और ये सुनने के बाद ही वो एकदम शॉक्ड हो जाती है <laughs> और एकदम ऑकवर्डली उसकी तरफ देखती है। और फिर हमारे जो मीटिंग है उसमें सीन जाता है और वहाँ पे कहता है कि चलो अब ये जो मीटिंग है हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं। लेकिन वो जो तीन हीरोज़ थे वो बिल्कुल भी खुश नहीं लग रहे थे। और तभी नाओफुमी उनकी तरफ देखता है और वो एकदम सोचता है कि कैसे जो फ्लोलियल क्वीन थी उसने कहा था कि तुम उनके साथ सुलह करो, इवन तुम अपना नेम को क्लियर करने के लिए इवन ट्राई तो करो। और उसके बाद नाफुल में कहता है कि हम यहाँ पे हैं और चलो अभी हम एक हार्ट टू हार्ट बातें करते हैं, वही हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। और तभी जो क्वीन थी वो क्वीन एकदम फिर से स्टार्ट हो जाता है और वो कहता है कि देखो अभी हमारे यहाँ पे जो चर्च की वजह से बहुत सारे डैमेज हुआ है, हमारे पास बहुत ज़्यादा ट्रबल आया है और इन सब चीज़ों को एकदम ठीक करने के लिए हमें कैलमीरा जाना होगा और कैलमीरा जल्द ही जल्द एक्टिवेट होगा। और ये सुन के जो तीन हीरो थे वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो गए। लेकिन तभी जो शील्ड हीरो था वो कहता है कि एक्टिवेट। और उसके बाद एक क्वीन इसे एक्सप्लेन करता है कि कैलमीरा एक आइलैंड है जो कि पूरे डेकेड में, पूरे दस साल में सिर्फ एक बार ही खुलता है और वो जैसे ही खुलता है वहाँ पे एक्सपी बूस्ट करने के लिए बहुत अच्छा जगह है क्योंकि वो जगह मॉन्स्टर से एकदम भरती है जिसको कि ईजिली मार के अपना एक्सपी गेन कर सकते हो। और उसके बाद वो जो मोटा होता है वो एकदम उसका मजाक हो रहा था कि तुम्हें ये भी नहीं पता था। और ये सब हो ही रहा था कि तभी वहाँ पे मेल्टी आती है और मेल्टी आके क्वीन के कान में सब कुछ बताती है और जो क्वीन थी वो एकदम अपना सर पकड़ लेती है और कहती है कि अच्छा हुआ कि हम अभी पार्टी अटेंड नहीं किए। जो बिच है और बीच मतलब वही सोफिया, वो नाफुल के खाने में जहर मिलाती हुई पकड़ी गई। और ये सुनने के बाद ही जो मोटा था वो कहता है कि नहीं मैं नहीं मानता। लेकिन तभी जो क्वीन होती है वो कहती है कि अगर तुम्हें नहीं मानना है तो तुमने खुद से भी एक जो स्लेव क्रेश था वो बनाया है, तुम वहाँ से देख सकते हो। और उसके बाद नाफुमी कहता है कि अच्छा ये सब छोड़ो क्वीन आप प्लीज़ कंटिन्यू करो। और उसके बाद क्वीन कंटिन्यू करती है कि अगर ऐसे ही तुम लोग हीरोज़ अप, अपने आपस में ही लड़ते रहो तो तुम लोग कभी अपना लेवल अप ढंग से नहीं कर पाओगे। और मैं तो कहता हूँ कि अगर तुम्हें उस कैलमीरा में जाना ही होगा तो उसके पहले क्यों ना तुम अपने आप में जितना भी तुम्हारे पास इंफॉर्मेशन है वो सब एक्सचेंज करो। और ये सुन के ही जो बाकी के तीन हीरोज़ होता है वो कहता है कि क्या इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करना, मुझे नहीं लगता कि वो करने की कोई ज़रूरत है। और ये तीनों हीरोज़ का ही माइंडसेट ऐसा था। जो बाकी लोग थे वो कहते हैं कि ये एक वेस्ट ऑफ टाइम होने वाला है। और उसके बाद नाफुमी ये सब देखे कहता है कि ये गधे कुछ भी नहीं समझे हैं। लेकिन तभी जो क्वीन थी वो कहती है कि हाँ मुझे नहीं पता कि तुम लोग ऐसे कैसे बोल सकते हो, क्योंकि अगर ऐसा ही चलता रहा तो जो नेक्स्ट वेव आने वाले हैं उसमें नाफुमी को छोड़ के बाकी सब अपना जान गंवा देंगे। और ये सुन के जितने भी हीरोज़ थे बाकी के वो एकदम शॉक्ड हो जाते हैं। और उसके बाद क्वीन उनको एक्सप्लेन करता है कि जो पिछला वाला ये वेव था उसमें ही ये सब लोग मारे जाने वाले थे, लेकिन ये अच्छा हुआ कि जो नाफुमी था वो सब कुछ प्रोटेक्ट कर लिया। तो अब मैं ये डाउट नहीं करता कि जो नेक्स्ट वेव आने वाला है वो इससे भी खतरनाक होने वाला है और वो तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इसीलिए ये जो मीटिंग है ये अपने बीच में एक भाईचारा का संबंध बना लो और उसके बाद <laughs> एक साथ काम करो। और ये सुनने के बाद नाफुमी कहता है कि मुझे नहीं पता कि मैं इन तीनों गधे के साथ एक साथ कैसे काम करूँगा। लेकिन तभी जो वो हीरो होता है वो कहता है कि नाफुमी तुम पहले अपने बारे में बताओ, तुमने वो चीट शील्ड कहाँ से लाया? और ये सुन के जो नाफुमी है वो कहता है कि चीट शील्ड, मैंने मेरे पास कोई चीट शील्ड नहीं है। और उसके बाद ही हमें डाइनिंग हॉल का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे एक बहुत ही खतरनाक लड़ाई हो रहा था रफ्तालिया और वही शैतान नाइट के बीच में। और वो शैतान नाइट बहुत कुछ खराब मतलब बुरा भला बोलता है नाफुमी के बारे में, लेकिन वो अल्टीमेटली वो एकदम नीचे गिरा पड़ा रहता है और उसको दो लड़के पकड़े रहते हैं। और तभी जो रफ्ताली थी उसको एकदम अटैक करने वाला था, लेकिन उसको एक लड़की पीछे से पकड़ के कहती है कि मुझे पता है कि तुम्हें बहुत बुरा फील हो रहा है, लेकिन प्लीज़ इसको अभी यहाँ पे मारो मत। और तभी रफ्तालिया काम डाउन होता है और कहता है कि हाँ मैं इसको अभी कुछ नहीं करूँगा सिवाय इसको, इस गधे को, इस ट्रैश को यहाँ से निकालने के लिए। और वो अपना तलवार फिर उठा लेता है। और फिर सीन वही मीटिंग में आता है और जो नाफुमी है वो कहता है कि देखो मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा, वो चीट शील्ड या फिर वो जितना भी है उन सब चीज़ों के बारे में, लेकिन उसके पहले तुम्हें बताना होगा, तुम्हें मुझे कुछ बताना होगा। और उसके बाद जो वो हीरो होता है वो कहता है कि आ, हम तुम्हें क्या ही बताएं। लेकिन तभी जो स्पेयर हीरो होता है वो कहता है कि हमारे पास एक स्किल है जिसके वजह से कि तुम जो भी जो भी वेपन को जो कि सेम मटेरियल का होगा उसको अगर टच करोगे तो वो बिल्कुल तुम्हारे मेन वेपन जैसा ही बन जाएगा। इससे वजह से हमें कोई भी वेपन खरीदना नहीं पड़ता और वो एकदम फ्री होता है। और ये सुनने के बाद नाफुमी एकदम शॉक्ड हो जाता है, बोलते हैं क्या ऐसा हो सकता है क्या? उसके बाद जो स्वॉर्ड हीरो होता है वो स्वॉर्ड हीरो कहता है कि तुम जो भी मटेरियल ला दो और उसके बाद अगर तुम उसे अपने वेपन में डाल दो तुम तो तुम उससे जो मटेरियल निकल सकता है वो ईजिली कर सकते हो। लाइक अगर तुम किसी पौधा को डाल दो तो उससे तुम मेडिसिन निकाल सकते हो। और ये सुनकर भी नाफुमी एकदम हैरान रह जाता है क्योंकि इतना दिन से तो वो सब कुछ खुद से ही हा, अपने हाथों से बनाया करता था। और उसके बाद जो वो हीरो होता है वो वो हीरो कहता है कि और मेरे पास जो पावर है या फिर हम सबके पास जो पावर है वो है कि हम कहीं पे भी टेलीपोर्ट कर सकते हैं, ऐसे जगह पे टेलीपोर्ट कर सकते हैं जहाँ पे हमने पहले भी रजिस्टर किया रखा था या फिर हम वहाँ पे पहले भी गए थे। और ये सब सुन के नाफुमी एकदम दंग रह गया था। नाफुमी मन ही मन सोच रहा था कि अगर ये सब मैं पहले ही जानता तो मुझे इतना कुछ करने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ता। और उसके बाद जो वो हीरो होता है वो कहता है कि लेकिन अगर तुम्हें सबसे पावरफुल वेपन चाहिए तो वो सबसे ज़्यादा रेयर भी होना चाहिए। लेकिन तभी जो स्वॉर्ड हीरो होता है वो कहता है कि तुम ऐसे झूठ मत बोलो, अगर सबसे पावरफुल चाहिए तो तुम्हें उसका प्रोफिशिएंसी देखना होगा। और तभी जो स्वॉर्ड हीरो जो स्पेयर हीरो होता है वो एकदम उठ जाता है और कहता है कि नहीं ये सब गलत है, तुम्हें स्टैट्स को सबसे ज़्यादा फोकस देना होगा। और ये सब बोल के ही वो लोग आपस में ही झगड़ा करने लगते हैं और सब कोई जो नाओफुमी वो सब एकदम सर झुका के वहाँ पर देख रहा था। तभी सीन फिर से डाइनिंग हॉल में आता है और वहाँ पर एक खतरनाक लड़ाई चल रहा था। और उसके बाद जो रफ्तालिया थी वो सबको मारे ही जा रहा था और कह रहा था कि अब अब मैं बताऊंगा, अभी मैं इसको बताऊंगा। और उसके बाद हमें फिर से सीन वो मीटिंग का दिखाया जाता है जहाँ पे वो लोग लड़ने लगते हैं आपस में। और जो नाओफुमी होता है वो नाओफुमी इतना ज़्यादा गुस्सा होता है, वो कहता है कि बस मैं और यहाँ से नहीं रख सकता, और एकदम उठ के वहाँ से चला जाता है। और फिर हमें रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे रूम में नाओफुमी और रफ्तालिया बैठी थी और रफ्तालिया उसको कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा सॉरी हूँ, असल में वो बंदा आपकी इंसल्ट कर रहा था और मुझसे ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं देखा गया। और ये सुनने के बाद नाओफुमी कहता है कि हाँ मतलब मेरा मीटिंग में भी ज़्यादा कुछ खास हुआ नहीं और हमें तो पता ही है उसके मीटिंग में क्या हुआ। लेकिन तभी वो नाओफुमी पूछता है कि मैं फीलो कहाँ पर है, और फिर रफ्तालिया उससे कहते हैं कि फीलो और मेल्टी एक साथ ही अपने रूम में सो रहे हैं। और उसके बाद नाओफुमी सब कुछ सोचता है और फिर वो अपने शील्ड का सब स्पेसिफिकेशंस देखता है, लेकिन उसको वो वेपन कॉपी का सिस्टम कहीं पर भी नहीं मिलता। वो फिर से बालकनी में आ जाता है और कहता है कि वो तीनों मुझे ये कह रहे थे, इसका मतलब ये तो नहीं होगा कि वो तीनों मिलकर मुझे झूठ कह रहे होंगे, ज़रूर मुझे इसका बारे में कुछ अपडेट करना होगा। लेकिन तभी अचानक से उसका जो शील्ड था उससे एक लाइट निकलने लगता है और उसका एक शील्ड में एक खतरनाक चीज़ अनलॉक होता है और वो स्किल और कुछ नहीं बल्कि वेपन अनलॉक स्किल था। और ये देखने के बाद जो नाओफुमी था वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। और फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें सुबह का सीन दिखा जाता है जहाँ पे वो तीनों उसी आइलैंड के लिए लीव कर रहे थे और तभी जो नाओफुमी था वो उन लोग को बाय बोल के निकलने वाला था और वो क्वीन से पूछ रहा था कि बाकी तीनों कहाँ हैं। फिर क्वीन बताता है कि बाकी तीनों ऑलरेडी बीच में जहाँ से शिप रवाना होगा वहाँ पे शिप में पहुँच गया है। और उसके बाद वो लोग निकलने वाले थे कि तभी जो मेल्टी थी वो मेल्टी कहता है कि नाओफुमी तुम ढंग से मेहनत करना और अपना एक्सपी बहुत बढ़ाना। उसके बाद नाओफुमी उसको प्रॉमिस करके वहाँ से निकल जाता है और जैसे ही वो निकलता है वो और कोई नहीं बल्कि वही ओपन शॉप में जाता है और ओपन शॉप में जाके वो एक शील्ड को उठाता है और वो शील्ड को उठा के वो अपने उस नया स्किल को ट्राई करता है और हाँ उसका जो जो शील्ड था वो फिर से उसी जो आइटम था उसमें ट्रांसफॉर्म हो जाता है। और ये देखने के बाद ही वो जो दुकानदार था वो एकदम घबरा जाता है कि क्या क्या कर रही है तुम, ऐसे करोगे तो, तो मेरा बिजनेस एकदम ख़राब हो जाएगा। लेकिन उसी तरफ जो फीलो और रफ्तालिया थी वो अलग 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 मटेरियल नाओफुमी के पास लाया जा रहा था और नाओफुमी सबको कॉपी किया जा रहा था। <laughs> और ये देखने के बाद ही वो जो बंदा था वो काफ़ी ज़्यादा उसका दिमाग ख़राब हो रहा था। लेकिन बहुत ये सब होने के बाद वो एकदम बैठता है और कहता है कि हैप्पी now. और नाओफुमी कहता है कि हाँ तुम चिंता मत करो, मैं आने के बाद ही तुमको सब कुछ के लिए पे कर दूंगा, मैं प्रॉमिस करता हूँ। और फिर वो दुकानदार बोलता है कि ठीक है मैं तुम्हारे खाते में ये लिख के रखूँगा।
और उसके बाद वो जो है वो भी उसको गुड लक कहता है कि तुम जाओ और वहाँ पे बहुत सारे किल्स करना। और तभी हमें दिखाया जाता है कि जो फिलो होता है वो कार्ट को फिर से खींचता है और नाफुमी और रफ्तालिया उसमें बैठे बैठे जा रहे थे कि तभी वो लोग एक जगह से पास होते हैं जहाँ पे जो रफ्तालिया थी वो रफ्तालिया कहती है कि मास्टर क्या हम यहाँ पे थोड़ी देर के लिए रोक सकते हैं और मुझे ये जगह थोड़ा सा एरिया घूम के देखना है। और वो जो गाँव था वो पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका था, हर एक घर हर एक जगह पूरी तरीके से टूटा फूटा सा था। और तभी हमें दिखा जाता है कि जो रफ्तालिया थी वो कील के साथ एक ग्रेव के सामने प्रे कर रही थी। और फिर रफ्तालिया कहती है कि welcome रिफाना चैन। और इसके बाद ही हमें पता चलता है कि वो जो ग्रेव था वो और किसी का नहीं बल्कि रिफाना की थी, जो कि एकदम मर गई थी उसी प्रिजन के अंदर। और ये जो गांव था ये और किसी का नहीं बल्कि ये रफ्तालिया का गांव था। और फिर हमें एक ओवरव्यू दिखाया जाता है जहाँ पे हर एक जगह पे वैसे ही ग्रेव लगे हुए थे और सब कुछ सब कुछ एकदम तहस नहस था। और जो नाफुमी था वो उस किंग से पूछता है कि जो लॉर्ड था उससे पूछता है कि क्या तुमने रिफाना को यहाँ पे ही डाल दिया, यहाँ पे ही उसको समाधि दे दिया? और वो कहता है कि हाँ। और फिर जो कील थी वो रफ्तालिया से बोलती है कि हमें ये मेक श्योर करना ही होगा कि ये जो गांव था ये फिर से पहले जैसी बन जाए। और उसके बाद जो रफ्तालिया थी वो भी उसे मान जाता है। और तभी जो लॉर्ड था वो कहता है कि इन दोनों की तरह ही और भी बहुत सारे सर्वाइवर हैं, लेकिन वो लोग अलग अलग जगह पे बिखर चुके हैं और पता नहीं वो लोग कब मिलेंगे और मैं उनसे उनको किस तरह से हेल्प कर सकता हूँ। और तभी जो नाफुमी था वो इधर उधर से थोड़ा घूम के देख रहा था एरिया को, और जो एरिया था वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय था। लेकिन तभी नाफुमी को पीछे से कोई एक बुलाता है और पीछे से एक आदमी, एक लड़का आता है और वो पूछता है कि क्या तुम यहाँ पर रहते हो? लेकिन नाफुमी कहता है कि नहीं, मैं यहाँ से बस गुजर रहा था। और उसके बाद कह रहा है कि अच्छा, लेकिन ये जो जगह है ये बहुत बुरा है, ये पूरा एकदम पत्थर बन चुका है ये जगह, ये मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है इस जगह के लिए। और उसके बाद जो नाफुमी था वो कुछ बोलता नहीं है, लेकिन जो लड़का था वो कहता है कि क्या हुआ बच्चे? और उसके बाद जो नाफुमी था वो कहता है कि देखो मैं ट्वेंटी ईयर्स का हूँ तो मैं एक बच्चा तो हूँ नहीं। लेकिन तभी वो जो बंदा था वो कहता है कि आ, मेरा एक बुरी आदत है कि मैं जो भी मेरे से यंग होता है मैं उसको बच्चा कहता हूँ। और तभी उसके साथ जो एक लेडी थी वो लेडी आ जाती है और कहता है कि लार्क हमें यहाँ से जाना चाहिए। और फिर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। और यहाँ से ही हमें पता चलता है कि वो जो बंदा था उसका नाम लार्क है। और इस बंदे को एकदम याद रखना क्योंकि आगे चल के ये बंदा का रोल काफ़ी बढ़ने वाला है, तो इस बंदे को एकदम ढंग से याद रखना। तो उसके बाद ही जो नाफुमी था वो वापस आ जाता है और उन तीनों एक साथ वहाँ से जाने वाले थे कि तभी वहाँ पर जो गाँव का लॉर्ड था और दो तीन डमी ह्यूमंस इंक्लूडिंग हील वो लोग सब उसको बाय कर रहे थे। और फिर वो जैसे ही जा रहा था रफ्तालिया उन, उन सबको बताता है, नाफुमी को बताता है कि मैंने अपने मम्मी डैडी और रिफाना को ये प्रॉमिस किया है कि मैं अपनी जर्नी में हूँ और मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी। और तभी जो रफ्तालिया थी वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। और ये देखने के बाद ही जो नाफुमी था वो पूछता है कि क्या हुआ, तुम इतने इमोशनल क्यों हो गए? और तभी जो रफ्तालिया थी वो कहती है कि मास्टर आप मुझे छोड़ के तो नहीं जाने वाले ना।
मैं ये जो वर्ल्ड है ये आपके बगैर इमेजिन भी नहीं कर सकती। और ये सब सुनने के बाद फीलो भी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जा रही जा रही थी। और उसके बाद नाफलूमी उनसे कहता है कि तुम दोनों बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं तुम लोग को छोड़ के कहीं भी नहीं जाने वाली। इवन वो जो तीन गधे कार्डिनल हीरोज़ है, मैं उनके, उनको अकेला इस वर्ल्ड को संभालने के लिए तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकता। और ये सब सुनने के बाद ही दोनों काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं। और इवन नाफलूमी अपने मन ही मन कहता है कि मैं इन दोनों को तब तक यहाँ से नहीं छोड़ सकता अकेला जब तक कि ये अपना खुशी नहीं ढूंढ लेते। और उसके बाद वो लोग फिर से अपने रास्ते में आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन जो फीलो है और रफ्तालिया है वो आपस में ही वो लोग ऐसे बहुत ही बचकाना से लड़ाई करने लगते हैं। और फिर जो फीलो थी वो फिर से वैसे काठ को खींचने लगती है और वो लोग शिप तक पहुंचते हैं। वो लोग देखते हैं कि बहुत ही बड़ा शिप है और वो लोग वहीं से जाने वाले थे। तो जो, जो रफ्तालिया थी वो बिल्कुल अपने आप को वेट नहीं कर पाई और एकदम दौड़ने लगती है और नाफुमी भी उसके पीछे ही चलने लगता है। सो गाइज आज का एपिसोड इतना तक ही था, लेकिन रुको ज़रा, सब्र करो, पोस्ट क्रेडिट भी तो है। और उसके बाद हमें पोस्ट क्रेडिट सीन में दिखाया जाता है कि जो नाफुमी और उसके साथ जितने भी लोग थे वो सब जो बोट का जो गाइड होता है उसके साथ बोट के अंदर घुसता है और वो जो बोट का आदमी होता है वो कहता है कि हम काफ़ी ज़्यादा सॉरी फील कर रहे हैं क्योंकि हम आपके लिए प्राइवेट रूम अरेंज नहीं कर पाए। हमने एक प्रिपेयर तो किया था लेकिन जो बाकी के हीरोज़ है वो काफ़ी जल्दी आ गए थे और उन्होंने हर एक रूम को बुक कर लिया। और ये सब सुन के नाफुमी कहता है कि ठीक है, अब अब मतलब हम कर भी क्या सकते हैं और ये फ्यूचर के लिए गुड साइन तो बिल्कुल भी नहीं है। और तभी जो बोट का आदमी होता है वो कहता है कि लेकिन आप लोग एक रूम को शेयर ज़रूर कर सकते हो और मैं आप लोगों को वो कॉमन रूम ज़रूर से अवेलेबल करा दूंगा। और जैसे ही नाफुमी उस कॉमन रूम के आगे पहुंचता है और उसके बाद जैसे ही वो रूम का गेट खोलता है वो सामने देखता है कि लार्क और उसके साथ वही लड़की बैठी है। और ये देखने के बाद ही वो नाफुमी काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है। और जो लार्क था वो कहता है कि अच्छा तो तुम हो बच्चे, अच्छा हुआ कि हम लोग फिर से मिल गए। और ये कहने के बाद ही लार्क एकदम स्माइल करने लगता है। सो गाइस आज के एपिसोड इतना तक ही था, तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। Till then bye bye, stay safe.